हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सभी एकदम बढ़िया होंगे। आप लोग बहुत परेशान हो रहे थे इस चीज़ को लेकर के और बार-बार मुझसे बस यही दो क्वेश्चन पूछे जा रहे थे कि मैम मेरा फर्स्ट सेमेस्टर का या फिर जो थर्ड में थे कि मेरा थर्ड सेमेस्टर का रिजल्ट कब आएगा, साथ-साथ मेरा जो अगला सेमेस्टर है सेकेंड सेमेस्टर या फिर जो फोर्थ में आ, आ गई है कि मेरा फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम कब होगा। इन दो के अलावा मेरे पास और कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा था। सब लोग बस इसी चीज़ को लेकर के परेशान हो रहे थे क्योंकि पता है हमें कि जैसे ही रिजल्ट आएगा वैसे ही हम अगले सेमेस्टर की तैयारी करना शुरू कर देंगे, इसीलिए अगले सेमेस्टर के लिए परेशान हो। और एग्ज़ाम कब होंगे उसके कितना टाइम मिलेगा, बिना रिजल्ट के तो हम पढ़ाई करने वाले हैं नहीं। और ख़ासकर जिनको बैक लगने का डर है कि मेरी बैक लग सकती है, वो तो रिज़ल्ट देख के ही पढ़ेंगे कि बैक लग गई, क्या पता पिछला जो सेमेस्टर है पूरे एग्ज़ाम देने पड़े। थर्ड सेमेस्टर वाले तो ये नहीं कर रहे होंगे जिन जो, जो फोर्थ में आए, लेकिन जिन्होंने पहली बार फर्स्ट सेमेस्टर दिया वो ये ज़रूर सोच रहे होंगे। तो देखिए मैं आपको बता दूँ कि फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आपके किसी एक पेपर में या दो पेपर में बैक लगी है तो उन पेपर के एग्ज़ाम तो आप देंगे ही देंगे, साथ साथ जो आपका सेकेंड सेमेस्टर है इसके एग्ज़ाम भी आप देंगे पूरे के पूरे। तो इसलिए कोशिश करिए कि अपनी पढ़ाई जो कर रहे थे या नहीं कर रहे थे करना शुरू कर दो, कर रहे थे तो और अच्छे से करना शुरू कर दीजिए। फटाफट से मैं आपको आंसर दे दूं पहले आपके सवालों के कि रिज़ल्ट कब आएगा और जो आपके एग्ज़ाम है वो कब होंगे। यहाँ पर फोर्थ सेमेस्टर लिख दूँ मैं पहले तो, ठीक है। रिज़ल्ट कब आने वाला है और आपके एग्ज़ाम कब होने वाले हैं और हमारा जो रिज़ल्ट है वो इतना देर से क्यों आ रहा है, क्या रीज़न है इसका। तो देखिए वैसे तो आपका जो रिज़ल्ट था वो उम्मीद थी कि सितंबर लास्ट में देखने को मिल जाएगा, क्योंकि था क्या तब आपके इतनी वो सब नहीं थी, काउंसलिंग की प्रक्रिया अब D.El.Ed की शुरू हो चुकी है। जैसा कि आपको पता है D.El.Ed जो 2023 है उसके एडमिशन चल रहे हैं और उसकी काउंसलिंग भी इस टाइम पर हो रही है, तो इस वजह से आपका रिज़ल्ट है थोड़ा सा डिले हो गया है। जितनी उम्मीद है रिज़ल्ट आपको देखने को मिल जाएगा 15 अक्टूबर से पहले। आपका जो फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर है इसका जो रिज़ल्ट है वो आपको 15 अक्टूबर से पहले देखने को मिल सकता है। और एग्ज़ाम की अगर हम बात करें तो रिज़ल्ट आने के बाद आपके फिर फॉर्म वगैरह पड़ेंगे, इन सब में आपका टाइम लग जाता है, तो आराम से आपका एग्ज़ाम डेढ़ से दो महीने में होगा। तो जितना आप यहाँ से जोड़ लीजिए, एग्ज़ाम जो आपको देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा दिसंबर में, ठीक है। आपका जो एग्ज़ाम रहेगा सेकेंड और फोर्थ सेमेस्टर का वो दिसंबर, अब वो फर्स्ट वीक में भी देखने को मिल सकता है दिसंबर में, तो दिसंबर में ही आपको एग्ज़ाम देखने को मिलेगा, क्योंकि उधर नवंबर में आपका फिर दीपावली वगैरह भी है, तो ये चीज़ें रहेंगी। D.El.Ed का जो आपका सेमेस्टर जो 2023 वाला जो नया सेशन आने वाला है बैच, ये इसका जो रहेगा प्रोसेस, इसका 15 अक्टूबर तक इसकी पूरी काउंसलिंग एडमिशन सब हो जाएंगी क्लियर। इनकी क्लासेस इनकी शुरू हो सकती हैं अक्टूबर लास्ट में, ठीक है।
अक्टूबर लास्ट लास्ट में इनकी क्लास शुरू होंगी तो उसी हिसाब से वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं आपकी मैनेज करेंगे। तो आपका जो फोर्थ सेमेस्टर या सेकेंड सेमेस्टर है, एग्ज़ाम आपको देखने को मिलेगा दिसंबर में और रिज़ल्ट देखने को मिल सकता है पंद्रह अक्टूबर से पहले। तो आप जो है अपना पढ़ाई करते रहिए, अगर नहीं कर रहे थे तो शुरू कर दीजिए। D.El.Ed जो है आपका इतना टफ नहीं है और इतना इजी भी नहीं है, अगर थोड़ा बहुत आप पढ़ेंगे तो आराम से नाइन्टी परसेंट आप इसमें ला सकते हैं, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। एक चीज़ आप सभी को पता है कि हमें डिस्ट्रैक्ट करने के लिए बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं। अभी आपके फिर से फेस्टिवल आने वाले, नवरात्रि हो गई, अभी जैसे गणेश चतुर्थी चल रही थी, गणेश जी की पूजा वगैरह, वो गणेश महोत्सव कह सकते हैं हम, नवरात्रि आ जाएगी उधर, फिर आपका दीपावली आ जाएगी, तो वैसे ही हमारी जो पढ़ाई है वो अस्त व्यस्त हो जाएगी। तो कोशिश करो जितना समय इधर पहले मिल रहा है इतने में आप पढ़ाई कर लीजिए, और दीपावली के बाद तो आपका मैनेज रहेगा कि पढ़ाई पूरी अच्छे से हो जाएगी। और जो सब्जेक्ट, ऐसा तो है नहीं कि सबको सारे सब्जेक्ट आते हो, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनकी एक आध सब्जेक्ट पर कमांड अच्छी नहीं होगी, तो प्रयास करो कि उन सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करें आप, क्योंकि वही सब्जेक्ट क्या है आपकी या तो बैक लग जाती है उनमें या फिर मार्क्स कम आते हैं, जिससे परसेंट थोड़ी डाउन होने का आपको चांस रहता है। तो कोशिश करिए कि उन सब्जेक्ट पर थोड़ा फोकस करें जिससे मार्क्स थोड़े अच्छे ला पाएँ। तो अभी तो यही अपडेट है आपकी, कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई है आपकी रिज़ल्ट को लेकर या फिर एग्ज़ाम को लेकर के। जैसे ही ऑफिशियल चीज़ मुझे मिलेगी वैसे ही आपको नोटिस वगैरह जो रहेगा वो शेयर कर दिया जाएगा। तो परेशान नहीं होइए, बस अपनी पढ़ाई जो है वो नहीं कर रहे हैं तो करना शुरू कर दो, थोड़ा-थोड़ा पढ़ना शुरू कर दो। ऐसा नहीं कि आपको किसी बाकी के एग्ज़ाम की तरह जैसे टेट, सुपर टेट इनकी तरह लेके बहुत ज़्यादा पढ़ाई करनी है इसमें, ऐसा नहीं है। थोड़ा-थोड़ा सा पढ़ना है, थोड़ा-थोड़ा करते चलेंगे तो बस आपकी परसेंट अच्छी बन जाएगी। क्या मतलब अगर आपके थोड़ा सा पढ़ने से आप 90% से अगर 90 प्लस तक पहुंच पा रहे हैं, 95 तक, 94 तक, तो क्या हर्ज है, थोड़ी पढ़ाई कर लो। जो 85 पर अटके हुए हैं इतनी साल से, तो वो 85 से कहाँ पहुंच सकते हैं, आराम से 90% तक लेके आ सकते हैं। तो थोड़ा सा पढ़ लो, मेहनत कर लो, और जो फोर्थ में आपको बैक वैक लगने का डर है वो भी ख़त्म हो जाएगा। ठीक, तो इतना ही रखेंगे, बाकी फिर जो अपडेट रहेगी वो आपके साथ शेयर करी जाएगी। और प्लीज़ ऐसे ही जुड़ते रहिए, अपने दोस्तों को शेयर करते रहा करिएगा। Thanks for watching and like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.